Glyco 6 cream जो कि glycolic acid के साथ आती है। इस क्रीम को यूज़ करने का सही तरीका, इसको यूज़ करने पे आपको कौन से प्रिकॉशंस लेने हैं, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और ये किस स्किन टाइप पे सिर्फ वर्क करेगी, ये सब कुछ मैं बताऊंगी इस वीडियो में। सो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। Hey guys, welcome welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल पे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं एक बहुत ही ज़्यादा वायरल स्किन केयर प्रोडक्ट जो कि एक फार्मेसी स्किन केयर प्रोडक्ट है, जिसके बारे में ज़्यादातर बहुत सारे यूट्यूबर बात कर रहे हैं और अपना जो रिजल्ट है शेयर कर रहे हैं। मैं इसका रिव्यू एंड रिजल्ट शेयर करूँगी जो कि कोई स्पॉन्सरशिप में नहीं है। सो गाइस, ये है Glyco 6। Glyco 6 को जो कि क्रीम आती है glycolic acid के साथ। गाइस 6% इसमें glycolic acid डाला गया है। इसमें आपको 6% मात्रा में और 12% मात्रा में अलग अलग मिल जाएगा। अगर स्किन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तभी आप 12% यूज़ करिएगा और 12% यूज़ करने के लिए आपको डॉक्टर से सलाह लेनी पड़ेगी क्योंकि 12% मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है और 6% भी कुछ कम नहीं है। आपको 6% भी अगर आप यूज़ करते हैं तो चाहें तो डॉक्टर सलाह ले सकते हैं। बाकी ये क्रीम बहुत लोगों ने यूज़ की है तो आ, बहुत सारे आपने वीडियो भी चेक किए होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस की बात कर ले तो गाइस ये मोस्ट अफोर्डेबल प्रोडक्ट है। ये दो सौ रुपये में आपको मिल जाएगी और प्रोडक्ट क्वांटिटी 30 ग्राम की। मैं सलाह दूंगी अगर आप लेते भी हैं तो आप इसको मेडिकल स्टोर में परचेज़ करो क्योंकि इसमें आपका डिलीवरी चार्जेस बच जाएंगे और ऑन एमआरपी तो आपको नहीं है, आपको सिर्फ एक सौ अस्सी रुपये में मिल जाएगी। तो गाइस आप अगर इसको अमेज़ॉन से लेते हैं तो 40 से 50 रुपये आपको डिलीवरी चार्जेस पे करने पड़ेंगे। बात करूँ पैकेजिंग के बारे में तो ये आती है purple and white colour cardboard box में। बॉक्स में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल है और अंदर जो आपको मिल जाता है वो कुछ इस तरीके का ट्यूब मिलता है। गाइस जो ये क्रीम है इसकी कंसिस्टेंसी की बात करती हूँ तो कंसिस्टेंसी जो है गाइस देखने में तो लाइट है लेकिन जब ब्लेंड करो तो ये क्रीम थिक है, मतलब कि उतना ज़्यादा ये ऑयली स्किन के लिए नहीं, ये क्रीम थोड़ा सा हाइड्रेटिंग है, इसमें हाइड्रेटिंग इफेक्ट है। इस क्रीम को फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हो तो पैच टेस्ट करके यूज़ करो क्योंकि glycolic acid वाली जो क्रीम्स होती हैं वो हर स्किन पे वर्क नहीं करती, किसी किसी स्किन को स्किन इरिटेशन वाली भी प्रॉब्लम होती है, तो इन that case आप पैच टेस्ट करके ही प्रोडक्ट को यूज़ करें। सो गाइज इसके अगर रीजन के बारे में तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ glycolic acid मिलेगा, वो कि वो भी जो है वो क्रीम बेस में आपको मिलेगा। और गाइज जो ये क्रीम है ये करता क्या है, तो अब मैं आ जाऊँ तो ये कहता है कि ये for treatment of dry skin, acne and hyper pigmentation पे वर्क करता है। तो गाइस जैसे कि आपके फेस पे अगर एक्ने है तो आप इसको आप लगा सकते हैं, हाइपर पिगमेंटेशन मतलब कि अनइवन स्किन टोन है तो आप इसको लगा सकते हैं। और अगर ये जो फॉर्मूला है क्रीम का ये हाइड्रेटिंग है तो ड्राई स्किन के लिए परफेक्ट है। और गाइस ये जो glycolic acid होता है वो स्किन की जो डार्कनेस है उसको रिड्यूस करने में मदद करता है, पिगमेंटेशन को कम करता है। तो ये नीज पे और एल्बोज पे जो डार्कनेस हो जाती है उसको भी रिड्यूस करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर उंगलियों में जो होता है वो अगर डार्कनेस है तो इन that case भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कम करना है तो। अगर आपको उससे प्रॉब्लम नहीं तो कोई बात नहीं, स्किन सबकी अलग-अलग तरीके की होती है, सबकी स्किन क्लियर नहीं होती, तो आपको ज़रूरी नहीं कि आप इस तरीके के प्रोडक्ट यूज़ ही करें। लेकिन अगर आपको फील होता है कि आपकी स्किन में उतनी ज़्यादा ब्राइटनेस नहीं है तो आप क्रीम ट्राई कर सकते हैं। यूज़ करने का तरीका गाइज, इस क्रीम को पूरे एरिया पे नहीं यूज़ करना। फर्स्ट ऑफ ऑल जहाँ पे डार्कनेस है, जहाँ पे पिंपल है, वहीं पे इसको आप लगाएं। पूरे फेस पे इसको एज अ क्रीम मत यूज़ करने लगें, या फिर सिर्फ अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते हैं, जैसे कि घुटने पे, एल्बोज पे, इस तरीके से पूरे फेस पे लगा के आप अपनी स्किन को उतना अच्छा रिजल्ट नहीं देंगे। और गाइज मैं सलाह दूंगी कि आप इसको नाइट टाइम यूज़ करें, डे टाइम बिल्कुल भी मत यूज़ करें, क्योंकि इसमें glycolic acid है, एक्टिव है, और एक्टिव के साथ आप धूप में बिल्कुल भी ना जाएं। और एक चीज़ मैं हमेशा बताती हूँ कि glycolic acid यूज़ करने के बाद आपको नेक्स्ट डे या फिर उसके बाद आपको सनस्क्रीन अप्लाई करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अगर आपने नहीं यूज़ की सनस्क्रीन तो फिर आपकी स्किन जो है धूप से ज़्यादा काली होगी, क्योंकि glycolic acid लगाने पे स्किन जो है थोड़ी सी ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती है। तो बिल्कुल सनस्क्रीन स्किप ना करें। बहुत लोग कहते हैं कि दिन में लगाने को मना कर रही हैं और उसके बाद कह रही हैं सनस्क्रीन भी लगाओ, तो ये मैं नहीं कह रही हूँ कि आप दिन पे लगाओ, लेकिन अगर नाइट टाइम इसको यूज़ किया तो नेक्स्ट डे आपको सनस्क्रीन लगाना पड़ेगा। ये है पॉइंट इस वीडियो का। सो गाइज ये क्रीम फर्स्ट टाइम यूज़ करो तो पैच टेस्ट करके यूज़ करो। और ये जो क्रीम है ये डार्कनेस को रिड्यूस करती है, पिगमेंटेशन को रिड्यूस करती है, लेकिन ऐसे नहीं, आपको कम से कम ये डेढ़ मंथ यूज़ करना पड़ेगा तब जाके रिजल्ट देखने को मिलेगा। इतनी जल्दी मुझे रिजल्ट देखने को नहीं मिला। मैंने इसको यूज़ किया था अपने लिप्स के अराउंड डार्कनेस के लिए, तो मुझे इतनी जल्दी रिजल्ट नहीं मिला, जबकि डार्कनेस उतनी ज़्यादा भी नहीं थी, लेकिन ये मुझे फील हुआ कि बहुत स्लो वर्किंग क्रीम है। तो इसमें आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा, तब जाके इस क्रीम को यूज़ करना पड़ेगा। आपने अगर इस क्रीम को यूज़ किया, अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना ताकि और व्यूअर्स को हेल्प मिल सके। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक रखें आप अपना ख्याल। Take care, bye.